Hello everyone, welcome back my YouTube channel. My name is Gulafsha और आप सभी देख रहे हैं The Learners Community, जिसमें हम ba program के बच्चों का सिलेबस कवर करवा रहे हैं। और ba program में हमारा सेमेस्टर फिफ्थ चल रहा है और सेमेस्टर फिफ्थ की जो हमारी हिस्ट्री है जो कि GE कोर्स के अंतर्गत आती है और हमारी हिस्ट्री की बुक का नाम है आधुनिक विश्व में जेंडर, यानी इंग्लिश में हमारी बुक का नाम दे रखा है gender in the modern world. ये हमारी बुक का नाम है और जिसकी हम ऑलरेडी यूनिट थ्री तक कवर कर चुके हैं। आज हमारी Unit 4 स्टार्ट होने वाली है और आपने अभी तक यूनिट 3 तक नहीं देखा है तो फटाफट से जाकर देख लीजिए और सारी वीडियोस को लाइक कर दीजिए और अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की हमारी यूनिट, यूनिट नंबर 4, जिसका नाम दे रखा है दक्षिण अफ्रीका में महिला और रंगभेद विरोधी आंदोलन। यानी दक्षिण अफ्रीका में जो महिलाएं थीं उनके बारे में और रंगभेद विरोधी जो आंदोलन हो रहे थे, रंगभेद के विरोध में जो आंदोलन हो रहे थे, उन सभी के बारे में हम मेनली इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, रंगभेद आपको पता है ना, जो हमारे रंग के आधार पर भेदभाव किया जाता है वो रंगभेद होता है, यानी गोरे और काले के आधार पर जो भेदभाव किया जाए वही रंगभेद कहलाता है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का हमारा चैप्टर। आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपके प्यारे से लाइक से इस वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा दे रखा है रंगभेद एक परिचय। चलिए रंगभेद का परिचय देख लेते हैं कि रंगभेद होता क्या है। रंगभेद एक नस्लीय अलगाव की प्रणाली है जिसमें 1948 और 1994 के बीच दक्षिण अफ्रीका की सरकार द्वारा लागू किया गया था। इस प्रणाली के तहत गोरों का वर्चस्व बनाए रखने के लिए गैर गोरों के अधिकारों को बहुत कम कर दिया गया। यानी ये जो है, ये रंगभेद जो है एक नस्लीय प्रणाली है, यानी नस्लीय अलगाव है जो नस्ल के आधार पर किया जाता है। और ये 1948 और 1994 के बीच दक्षिण अफ्रीका की सरकार द्वारा लागू किया गया। और इसके अंतर्गत क्या होता था, जो गोरे होते हैं, गोरे लोग जो होते हैं उनका वर्चस्व होता है किन पर, काले लोगों पर, जो गैर का-, गैर गोरे होते हैं ना उन पर, यानी काले लोगों पर गोरे लोगों का वर्चस्व या अधिकार ज़्यादा दिए जाते हैं गोरे लोगों को। अब देखिए अगर हम मेनली इसको अपने घर में देखें तो आप भी देखिएगा जो गोरा बच्चा होता है ना उसे ज़्यादा पसंद किया जाता है अकॉर्डिंग टू काला। अगर किसी का बच्चा काला है ना तो उसे गोद में लेने से भी लोग मना करते हैं अगर ज़्यादा काला है तो, और किसी का बच्चा गोरा है तो उसे जल्दी से गोद में ले लेते हैं, उसे क्यूट समझते हैं गोरे बच्चों को। तो ये क्या है, ये रंग भेद ही तो है। हम रंग के आधार पर ही तो उन बच्चों के साथ भेदभाव करते हैं। तो ये भी एक भेदभाव का ही उदाहरण है जो हम अपने समाज में देख सकते हैं, जो हम बच्चों के साथ करते हैं। ये भी क्या है, ये एक भेदभाव का ही उदाहरण है। अब चलिए देखते हैं दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद का इतिहास, यानी दक्षिण अफ्रीका में जो हमारा रंग भेद है उसका इतिहास कैसा है या उसकी शुरुआत कैसे हुई। चलिए फिर इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं।
दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद एक प्रणाली थी जिसमें गोरों और गैर गोरों के बीच भेदभाव किया जाता था। यानी एक प्रकार की प्रणाली थी जिसमें गोरे और गैर गोरे यानी काले लोगों के बीच भेदभाव किया जाता था। ये प्रणाली 1948 से 1994 तक चली, जब एक नई सरकार ने इसे समाप्त कर दिया। यानी ये स्टार्ट जो हुई थी वो 1948 से स्टार्ट हुई थी और 1994 तक चली, जब दूसरी सरकार आई और उसने इसे समाप्त कर दिया, तब तक ये चली। रंगभेद ने दक्षिण अफ्रीका के इतिहास को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इसके प्रभाव आज भी महसूस किए जा सकते हैं। यानी दक्षिण अफ्रीका में आज भी हम रंगभेद को देख सकते हैं, इसके जो प्रभाव पड़े इतिहास पर उसको हम देख सकते हैं। आज भी दक्षिण अफ्रीका में ये चीज़ देखी जाती है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आगे अब हमारा दे रखा है, आगे है हमारा रंगभेद की शुरुआत, यानी रंगभेद जो है मेनली शुरू कैसे हुआ। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं रंगभेद की शुरुआत को देखना। रंगभेद की जड़ें दक्षिण अफ्रीका में यूरोपीय उपनिवेशवाद में निहित हैं। सोलहवीं शताब्दी में डच और ब्रिटिश उपनिवेशवादियों ने देश पर कब्जा कर लिया। यानी जो रंगभेद की जो जड़ें हैं वो यूरोपीय उपनिवेशवादों से जुड़ी हुई हैं, जो यूरोपीय उपनिवेशवाद थे और सोलहवीं शताब्दी में डच और ब्रिटेन ने दक्षिणी अफ्रीका को उपनिवेश बना लिया था। इन उपनिवेशवादियों ने अफ्रीकी मूल के लोगों को गैर मानव माना और उन्हें अपने अधीन करने की कोशिश की। यानी देखिए, जो दक्षिणी अफ्रीका के मूल लोग हैं, वहाँ के जो मूल निवासी हैं वो काले होते हैं, तो उन्हें उन्होंने मानव ही नहीं माना, गैर मानव माना कि अगर वो काले हैं, उनकी चमड़ी काली है तो वो मानव ही नहीं है। क्योंकि जो डच के लोग थे और जो ब्रिटेन के लोग थे ये लोग तो गोरे होते थे, बट जो दक्षिण अफ्रीका के लोग थे, ये मूल लोग जो थे ये काले थे। तो इन लोगों ने क्या कहा कि ये लोग तो मानव ही नहीं है, ये गैर मानव है, और इनको अपने इन पर अपने अधिकार जमाने की और इनके अधिक इनको अपने उपनिवेश बनाने का पूरी पूरी इन्होंने कोशिश की और इन्हें अपना उपनिवेश बना लिया। उपनिवेशवाद ने एक प्रणाली शुरू की जिसमें अश्वेत लोगों को गोरों के अलग रखा गया। यानी उपनिवेशवाद के दौरान जब डच और ब्रिटेन लोग दक्षिणी अफ्रीका में आ गए थे, उस समय अश्वेत लोगों को गोरे लोगों से अलग रखा गया। यानी जो गोरे लोग हैं वो अलग रहने लगे और जो काले लोग होते थे उनके लिए अलग बस्तियां होने लगी। उन्होंने अलग अलग कानून और नीतियों के अधीन किया गया था। उदाहरण के लिए अश्वेत लोगों को गोरों के समान अधिकार नहीं दिए गए थे, जैसे कि मतदान देने का अधिकार। यानी देखिए, दोनों के अधिकारों तक को बांट दिया गया कि जो अश्वेत हैं उनके कौन से अधिकार होंगे और जो श्वेत हैं उनके कौन से अधिकार होंगे। जो अश्वेत लोग होते हैं उन्हें वोट देने का अधिकार नहीं था, सिर्फ श्वेत लोगों को ही वोट देने का अधिकार था। ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग आगे चलते हैं।
नेक्स्ट हमारा दे रखा है रंगभेद का शासन, यानी रंगभेद जब होने लगा तो उस टाइम पे शासन किस प्रकार से होता था। चलिए इसको देखते हैं रंगभेद के शासन को। इसकी स्टार्टिंग होती है 1948, यानी जब से रंगभेद शुरू हुआ था, ठीक है। 1948 में दक्षिणी अफ्रीका में राष्ट्रीय पार्टी सत्ता में आई। राष्ट्रीय पार्टी ने एक श्वेत वर्चस्ववादी पार्टी थी और इसमें रंगभेद को एक आधिकारिक नीति के रूप में अपनाया, यानी जो राष्ट्रीय पार्टी थी मेनली इसी ने रंगभेद को दक्षिणी अफ्रीका में बढ़ाने का काम किया। और जो राष्ट्रीय पार्टी थी ये श्वेत वर्चस्व वाली थी, यानी गोरे लोगों का वर्चस्व था इस पार्टी में, जिसकी वजह से जो रंगभेद की जो व्यवस्था थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई देश में। राष्ट्रीय पार्टी ने रंगभेद को लागू करने के लिए कई कानून पारित किए, यानी राष्ट्रीय पार्टी जो थी ये सरकार, देश की जो सरकार थी उसी ने बहुत सारे कानून बनाए गए ताकि रंगभेद को बना बनाया जा सके और रंगभेद को आगे बढ़ाया जा सके, इसलिए इन्होंने बहुत सारे कानून बनाए। इन कानूनों में शामिल थे। अब इन कानून में कानूनों में कौन-कौन से कानून शामिल थे, चलिए उनको देखते हैं। पहला है जनसंख्या पंजीकरण अधिनियम। यह अधिनियम सभी दक्षिण अफ्रीकाई नागरिकों को चार नस्ल समूहों में वर्गीकृत करते थे, यानी वहाँ की सरकार ने जनसंख्या पंजीकृत अधिनियम बनाया जिसकी वजह से वहाँ के जो समाज था उसको चार वर्गों में, चार नस्लीय वर्गों में बांट दिया गया। पहला था श्वेत, दूसरे थे अश्वेत, तीसरे थे रंगीन और चौथे थे भारतीय, ठीक है। इन चार वर्गों में इन्होंने बांट दिया पूरे समाज को। सेकंड है हमारा समूह क्षेत्र अधिनियम। यह अधिनियम दक्षिणी अफ्रीका नागरिकों को उनके नस्ल के आधार पर अलग-अलग आवासीय क्षेत्रों में अलग-अलग करता है, यानी ये जो समूह क्षेत्रीय अधिनियम था ये उनके जो आवास होते हैं उन्हें अलग-अलग रखने का कार्य करता था, यानी जो श्वेत लोग हैं वो अलग रहेंगे और जो गैर श्वेत हैं यानी जो काले लोग हैं वो अलग रहेंगे। ये इसी अधिनियम के तहत वो लोग अलग-अलग रहते थे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा बुटू शिक्षा अधिनियम। यह अधिनियम श्वेत और अश्वेत दक्षिण अफ्रीका नागरिकों के लिए अलग-अलग शिक्षा प्रणाली स्थापित करता था, यानी वहाँ की सरकार ने ही जो दक्षिणी अफ्रीका है वहाँ के लोगों के लिए और जो श्वेत लोग हैं उनके लिए, श्वेत और अश्वेत दोनों के लिए अलग-अलग शिक्षा प्रणाली शुरू कर दी कि श्वेत लोगों को अच्छा, जो श्वेत हैं उन्हें अच्छा पढ़ाया जाएगा और जो अश्वेत हैं उन्हें नॉर्मली बेकार सा पढ़ाया जाएगा। तो उन्होंने शिक्षा में भी भेदभाव करना शुरू कर दिया, शिक्षाओं को भी अलग-अलग कर दिया। नेक्स्ट है हमारा पास कानून। यह अधिनियम अश्वेत दक्षिण अफ्रीका नागरिकों को हर समय पासबुक ले जाने की आवश्यकता होती थी और अधिकारियों से नियमित प्राप्त करना होता था कि वह श्वेत क्षेत्र में प्रवेश कर सकते हैं। यानी देखिए एक पास कानून बना दिया गया कि अगर कोई भी अश्वेत दक्षिण अफ्रीका का जो अश्वेत है वो किसी श्वेत के क्षेत्र में जाना चाहता है तो उसे पहले पहले अधिकारियों से परमिशन लेनी पड़ेगी कि हाँ मैं वहाँ जा सकता हूँ या नहीं। इस चीज़ की उन्हें परमिशन लेनी पड़ती थी, मतलब उन्हें इतना नीचे रखा जाता था अश्वेत लोगों को कि अगर उन्हें श्वेतों के पास जाना है या उनकी कॉलोनी में जाना है तो पहले उन्हें परमिशन लेनी होगी कि हाँ वो जा सकते हैं या नहीं वहाँ के अधिकारियों से, ठीक है। अब आगे चलते हैं। यह कानून ने दक्षिण अफ्रीका में एक अलगाववादी और भेदभावपूर्ण समाज का निर्माण कर दिया। अब देखिए इतना भेदभाव किया जा रहा है कि उनकी बस्तियाँ अलग हो गई, उनकी शिक्षा अलग हो गई, उन्हें श्वेत लोगों के पास जाने के लिए परमिशन लेनी पड़ रही है, इतना भेदभाव हो रहा है। तो ये अलगाव और भेदभाव को ही तो समाज में जन्म देगा ही देगा जब इतनी कंडीशन ऐसी कर दी इन लोगों ने। अश्वेत लोग जो दक्षिण अफ्रीका की आबादी का बहुमत थे को गोरे से अलग रखा गया। उन्होंने अपने जीवन के हर पहलू में भेदभाव का सामना करना पड़ा। यानी देखिए जो अश्वेत लोग थे वो दक्षिण अफ्रीका की बहुत बड़ी आबादी थी, लेकिन फिर भी उन्हें हर पहलू पर उन्हें भेदभाव का सामना करना पड़ा। हर चीज़ में उन्होंने भेदभाव देखा, चाहे वो शिक्षा हो, समाज हो, हर चीज़ में भेदभाव उन्हें देखने को मिला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा 1949 में मिश्रित विवाह निषेध अधिनियम पारित किया गया, जिसके अनुसार श्वेत और अश्वेत के बीच विवाह को कानून के तहत अवैध और दंडनीय बना दिया गया। यानी समाज में ऐसी स्थिति देखने को मिली कि अगर श्वेत और अश्वेत, काले और गोरे लोग आपस में विवाह करते हैं तो ये क्या है, ये एक अवैध अवैध हो गया और दंडनीय हो गया। यानी अगर किसी ने भी अश्वेत और श्वेत ने आपस में शादी कर ली तो उन दोनों को ही दंड मिलेगा, दोनों जो हैं वो दंडनीय अपराध है। ये शादी करना एक दूसरे के लिए दंडनीय अपराध तक बना दिया गया। यानी जो हमारे मौलिक अधिकार होते हैं जिसमें हमारे ये निजी निजी चीज़ें आती हैं जैसे कि विवाह वगैरह चीज़ें जो हैं ये हमारी निजी संपत्ति के अंतर्गत आती हैं, इसमें भी सरकार ने इंटरफेयर करना शुरू कर दिया। और ये कहा गया कि अगर श्वेत और अश्वेत, गोरे और काले लोग आपस में विवाह करेंगे तो वह जो होगा वह दंडनीय अपराध होगा, उन्हें दंड दिया जाएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। आगे हम हमारा दे रखा है श्वेत और अश्वेत के बीच यौन संबंध और यहाँ तक उनके बीच चुंबन भी 1950 के नैतिकता अधिनियम के साथ अवैध हो गया। यानी देखिए यहाँ तक कि जो अश्वेत और श्वेत लोग हैं वो विवाह करेंगे तो तो दंडनीय अपराध है ही, यानी और उसके साथ में अगर वो यौन संबंध या फिर किस वगैरह भी कर लेते हैं तो भी ये दंडनीय अपराध है। यहाँ तक कि जो वहाँ की सरकार थी उसने जो जन वहाँ की सरकार ने जो वहाँ की नागरिक थे उनके जो पर्सनल चीज़ें थी उसमें भी इंटरफेयर करना शुरू कर दिया कि बिल्कुल अलग अलग रहना है। जो श्वेत हैं उन्हें अलग रहना है, जो अश्वेत हैं यानी जो काले हैं उन्हें बिल्कुल अलग रहना है। दोनों के बीच में कैसा भी संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता, इस बात पर जोर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट हमारा 1950 के जनसंख्या पंजीकरण अधिनियम ने दक्षिण अफ्रीका की पूरी आबादी को नस्ल के आधार पर वर्ग वर्गीकृत किया। यानी 1950 का जो हमारा जनसंख्या पंजीकरण था उसने क्या किया, पूरे दक्षिण अफ्रीका की आबादी को नस्ल के आधार पर वर्गीकृत कर दिया। समूह क्षेत्र अधिनियम 1950 ने विशेष शिक्षा विशेष क्षेत्र में विभिन्न समूहों को सीमित कर दिया। यानी इसने विशेष क्षेत्र जो होते हैं उसमें समूहों को सीमित कर दिया गया कि इस क्षेत्र में जो अश्वेत हैं वो नहीं आ सकते, वो जो श्वेत हैं वही आ सकते हैं, इस चीज़ पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया। यानी हमारे जो क्षेत्र थे वो निर्धारित कर दिए गए। नेक्स्ट अब हमारा दे रखा है रंग भेद के प्रभाव के रंग भेद से क्या प्रभाव पड़ा समाज में, इससे हम क्या-क्या देख सकते हैं समाज में, इसका क्या प्रभाव था। चलिए फिर इसको देखते हैं। रंग भेद ने दक्षिण अफ्रीका के सभी क्षेत्रों को प्रभावित किया। अश्वेत लोगों को अपने जीवन के हर पहलू में भेदभाव का सामना करना पड़ा, जिसमें शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य सेवा और आवास शामिल था। यानी जो रंग भेद है उसने दक्षिण अफ्रीका के सभी क्षेत्रों को प्रभावित किया और ख़ासकर जो अश्वेत लोग थे उनके हर जीवन के पहलुओं को प्रभावित किया। जैसे कि हम निजी ज़िंदगी देख सकते हैं, उनके विवाह वगैरह या फिर कोई भी यौन संबंध कुछ नहीं कर सकते थे वो, तो निजी सम, निजी स्थिति में, शिक्षा के क्षेत्र में दोनों के स्कूल अलग अलग हो गए। रोज़गार के क्षेत्र में अगर जो गोरा है उसे अच्छा रोज़गार मिलेगा, जो काला है उसे नीची पोस्ट दी जाएगी। रोज़गार के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, यानी अगर कोई गोरा है तो उसे अच्छी स्वास्थ्य सेवा मिलेगी, अगर काला है तो उसे बेकार स्वास्थ्य सेवा मिलेगी। यानी रंग के आधार पर इन्होंने हर चीज़ को बांट दिया गया था, जो कि अश्वेत लोगों के लिए बहुत गलत हो रहा था। नेक्स्ट है हमारा शिक्षा। अब देखिए रंगभेद का शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ा, इसको देखते हैं। अश्वेत बच्चों को अलग स्कूल अलग अलग स्कूलों में भेजा जाता था, जो गोरों के लिए उपलब्ध शिक्षा से बहुत कम गुणवत्ता वाले होते थे। अश्वेत बच्चों अश्वेत स्कूलों को कम बजट दिया जाता था और उनके पास कम अच्छी सुविधाएँ होती थी। यानी देखिए जो अश्वेत बच्चे थे वो सिर्फ अश्वेत स्कूलों में ही पढ़ेंगे जहाँ अश्वेत बच्चे पढ़ाए जाते हैं, और श्वेत बच्चे जो हैं वो अच्छी गुणवत्ता वाले स्कूलों में पढ़ेंगे। और जो अश्वेत बच्चे थे उनके जो स्कूलों को बजट दिया जाता था वो बहुत कम दिया जाता था, जिसकी वजह से जो अश्वेत बच्चे थे उनकी जो स्कूल की सुविधा होती थी वो बहुत कम होती थी और बहुत बेकार होती थी, जिससे क्या होता था अश्वेत लोगों की शिक्षा पर प्रभाव पड़ता था। नेक्स्ट है हमारा रोज़गार। अश्वेत लोगों को केवल निम्न स्तर की नौकरियों के लिए नियुक्त किया जाता था।
जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, जो अश्वेत होते थे उन्हें नीचे स्तर की नौकरियाँ दिया दी जाती थी और जो श्वेत होते थे उन्हें ऊपर दर्जे की नौकरियाँ दी जाती थी और उन्हें कम वेतन दिया जाता था। उन्हें अक्सर गोरों की तुलना में ख़राब काम करने की स्थिति में रखा जाता था, यानी वो काम तो उतने ही करते थे लेकिन उन्हें वेतन कम दिया जाता था, उनकी सैलरी कम होती थी और हमेशा ये देखा जाता था कि जो गोरे हैं उनको ऊपर रखा जाए और जो काले लोग हैं उनको ख़राब स्थिति में रखा जाए। रोज़गार में भी ये भेदभाव हम देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा स्वास्थ्य सेवा। अश्वेत लोगों को गोरों की तुलना में बहुत कम गुणवत्तापूर्ण वाली स्वास्थ्य सेवा प्राप्त होती थी। अश्वेत अस्पतालों को कम बजट दिया जाता था और उनके पास कम अच्छी सुविधाएँ होती थी। यानी देखिए, जैसे इन्होंने शिक्षा में भेदभाव किया वैसे ही इन्होंने स्वास्थ्य में भी भेदभाव किया कि उनकी जो श्वेत लोग थे उनकी जो वो स्वास्थ्य गुणवत्ता होती थी वहाँ के अस्पतालों की, वो बहुत वहाँ के जो अस्पताल होते थे वो बहुत ज़्यादा बेकार होते थे और उनका जो बजट होता था वो भी बहुत कम होता था, जिसकी वजह से वहाँ की जो गुणवत्ता होती थी वो बहुत बेकार होती थी और इसी वजह से जो अश्वेत लोग थे उनके स्वास्थ्य भी बेकार होने लगा था। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा आवास। अश्वेत लोगों को अलग-अलग इलाकों में रहने के लिए मजबूर किया गया, जो अक्सर गरीब और ख़राब सुविधा वाले थे। उन्होंने गो-, गोरों के इलाकों में रहने की अनुमति नहीं थी। यानी इन्होंने इलाके तक बांट दिए कि तुम इस इलाके में रहोगे, चाहे वो गरीब इलाका हो, ख़राब इलाका हो, कैसा भी हो, तुम्हें वहीं रहना है, ऐसे कर दिया गया। और जो श्वेत लोगों का इलाका होता था वो बहुत अच्छा होता था और वहाँ जाने की भी अनुमति नहीं दी जाती थी अश्वेत लोगों को। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट है रंगभेद का विरोध। यानी अब देखिए इतना ज़्यादा समाज में प्रेशर हो रहा है अश्वेत लोगों के लिए, उनकी शिक्षा पर, उनकी निजी ज़िंदगी में, उसकी उनकी सामाजिक राजनीतिक हर चीज़ में प्रभाव हम लोग देख सकते हैं, उनकी आर्थिक स्थिति में भी हम लोग प्रभाव देख सकते हैं। तो क्या इसका विरोध नहीं होगा? जाहिर सी बात है, जब कोई भी इंसान के ऊपर इतना प्रेशर डाला जाए तो वो तो एक ना एक दिन विरोध करेगा ही। तो उस चीज़ के बारे में आप देखते हैं कि किस तरह से इसका विरोध होना शुरू हुआ। रंगभेद के खिलाफ विरोधों का आंदोलन 1960 के दशक में शुरू हुआ, यानी 1960 के दशक में इनका विरोध होना शुरू हो गया और 1990 के दशक में समाप्त हुआ। और ये समाप्त कब हुआ? 1990 के दशक में ये जो विरोध था रंगभेद के आधार पर ये समाप्त हो गया। इस आंदोलन में हजारों अश्वेत लोग शामिल थे। इन्होंने शांतिपूर्ण प्रदर्शन, हड़तालों और प्रतिरोधों के अन्य रूपों में रूपों के माध्यम से अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ाई लड़ी। यानी ये जो आंदोलन हो रहे थे ये शांतिपूर्ण तरीके से हो रहे थे, हड़तालें की जा रही थी और प्रतिरोध किए जा रहे थे और इन लोगों ने अपनी स्वतंत्रता के लिए भी लड़ना शुरू किया। रंगभेद एक क्रूर और असमान प्रणाली थी जिसने लाखों लोगों के जीवन को प्रभावित किया।
अश्वेत लोगों ने रंगभेद के खिलाफ विरोध करने के लिए कई तरह के तरीके अपनाए। यानी ये जो रंगभेद की प्रणाली थी बहुत ज़्यादा क्रूर और असामान्य प्रणाली थी और इसका विरोध करने के लिए जो अश्वेत लोग थे उन्होंने बहुत सारे अलग-अलग तरीके अपनाए। अब वो कौन-कौन से तरीके अपनाए, चलिए फिर उनको देखते हैं। पहला है हमारा शांतिपूर्ण विरोध। रंगभेद के खिलाफ विरोध का सबसे आम रूप शांतिपूर्ण विरोध था। अश्वेत लोगों को अक्सर प्रदर्शन, मार्चों और हड़तालों का आयोजन करते थे। इन विरोध प्रदर्शन के अक्सर पुलिस द्वारा हिंसा का सामना करना पड़ता था। यानी पहले इन्होंने शांतिपूर्ण विरोध करना शुरू किया, प्रदर्शन करने लगे, मार्च करने लगे, हड़ताल करने लगे, लेकिन इसका परिणाम क्या हुआ कि उन्हें पुलिस, पुलिस द्वारा हिंसा का सामना करना पड़ता था। पुलिस उन पर हमला कर देती थी, जिसकी वजह से हिंसा देखने को मिलती थी। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा हथियारबंद विद्रोह। कुछ अश्वेत लोगों ने रंगभेद के खिलाफ हथियारबंद विद्रोह का भी सहारा लिया। इन विद्रोहों में अक्सर कई लोगों की मौत हुई। यानी इस वजह से हथियारों का प्रयोग होने लगा, जिस वजह से क्या हुआ, बहुत सारे लोगों की मृत्यु तक हो गई इस आंदोलन के तहत। अब नेक्स्ट हमारा दे रखा है अंतर्राष्ट्रीय दबाव। अंतर्राष्ट्रीय समुदायों ने भी रंगभेद के खिलाफ विरोध किया। संयुक्त राष्ट्र ने दक्षिण अफ्रीका पर प्रतिबंध लगाए दिए, देश के खिलाफ आर्थिक दबाव डाला। यानी जैसे कि संयुक्त राष्ट्र संघ हमारी यूएनओ है, यूएनओ, ऐसी संगठनों ने भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई इस, इस रंगभेद को समाप्त करने के लिए। और उन्होंने आर्थिक दबाव डाला कि हाँ तुम्हें ये चीज़ ख़त्म करनी है और अपने समाज में, अपने देश के समाज को एक समान रखना है, कोई किसी भी व्यक्ति के साथ रंग भेद नहीं होना चाहिए। ठीक है, इस चीज़ पर यूएनओ जैसी संस्थानों ने भी कदम उठाया। अब हमारा नेक्स्ट दे रखा है रंगभेद के खिलाफ विरोध के कुछ महत्वपूर्ण आंदोलन। अब कौन-कौन से महत्वपूर्ण आंदोलन थे जो रंगभेद के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। फर्स्ट है हमारा अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस, जिसको ए एन सी के नाम से भी जानते हैं। एक अश्वेत बहुमत वाली राजनीतिक पार्टी थी जिसने रंगभेद के खिलाफ लंबे समय तक संघर्ष किया। यानी ये एक राजनीतिक पार्टी थी जिसने रंगभेद के खिलाफ लड़ाई लड़ी। नेक्स्ट है हमारा पैन अफ्रीकनिस्ट कांग्रेस, जिसको हम पी ए सी के नाम से जानते हैं। एक और अश्वेत समुदाय वाली राजनीतिक पार्टी थी जिसने रंगभेद के खिलाफ शांतिपूर्ण और सशक्त दोनों तरीके से विरोध किया। यानी ये जो थी पार्टी, इसने शांतिपूर्ण तरीके से भी और सशक्त दोनों प्रकार से विरोध किया। नेक्स्ट हमारी है ब्लैक कॉन्शनिस्ट मूवमेंट, जिसको हम बी सी एम के नाम से भी जानते हैं। यह युवा आंदोलन था जिसने रंगभेद के खिलाफ एक नए राजनीतिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण को बढ़ावा दिया। यानी ये युवा का आंदोलन था जिसने राजनीतिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण को बढ़ावा दिया कि रंगभेद नहीं होना चाहिए और किस तरह से हमें इसमें बदलाव करने चाहिए।
अब नेक्स्ट हमारा दे रखा है रंगभेद का अंत, यानी रंगभेद का कैसे अंत हुआ। चलिए इसको देखते हैं। रंगभेद का अंत एक लंबी और कठिन प्रक्रिया थी। अश्वेत लोगों ने रंगभेद के खिलाफ कई दशकों तक संघर्ष किया, अतः उनके प्रयासों को सफलता मिली और 1994 में दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद समाप्त हो गया। यानी देखिए रंगभेद जो है वो आसानी से शुरू तो हो गया, लेकिन उसे ख़त्म करना, समाप्त करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था और जिसकी वजह से अश्वेत लोगों को बहुत ज़्यादा टाइम लगा और बहुत ज़्यादा संघर्ष की आवश्यकता हुई। लेकिन फाइनली उनके संघर्षों का नतीजा निकला और nineteen forty nine, nineteen forty four में ये दक्षिण अफ्रीका में समाप्त हो गया। यानी दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद की जो नीति थी उसको बंद कर दिया गया। रंगभेद के अंत के लिए कई कारण जिम्मेदार थे जिसमें शामिल है। अब रंगभेद के जो ख़त्म करना या रंगभेद के जो अंत के कारण थे वो कौन-कौन से थे, चलिए फिर इनको देख लेते हैं कि कौन-कौन से इसके कारण थे। पहला है अश्वेत लोगों का विरोध, यानी अश्वेत लोगों का जो विरोध होना, अश्वेत लोगों ने जो विरोध करना शुरू किया था वो अश्वेत लोगों ने रंगभेद के खिलाफ शांतिपूर्ण और सशक्त दोनों तरह से विरोध का आयोजन किया। उनके विरोध ने न अंतर्राष्ट्रीय समुदायों के माध्यम आकर्षित किया और रंग को सम, रंगभेद को समाप्त करने के लिए दबाव डाला। यानी रंगभेद जो था इसके खिलाफ जो अ, अ, अश्वेत लोगों ने आंदोलन चलाए थे वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चलाए, जिसकी वजह से क्या हुआ, अंतर्राष्ट्रीय जो संस्थान थी जैसे कि यूएनओ जैसी संस्था, उनका ध्यान आकर्षित किया और इसको ख़त्म करने की, ख़त्म करने के लिए ये प्रेरित किया और ख़त्म करने की, ख़त्म करने का इसको प्रयास किया ताकि जो रंगभेद की प्रक्रिया है इसको ख़त्म किया जा सके, ये रंगभेद जैसी बुराई को ख़त्म किया जा सके। अंतर्राष्ट्रीय दबाव, संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राज्य अमेरिका और अन्य देशों ने रंगभेद के खिलाफ प्रतिबंध लगाए और दक्षिण अफ्रीका पर आर्थिक दबाव डाला, जिसने दक्षिण अफ्रीका सरकार को रंगभेद को समाप्त करने के लिए मजबूर कर दिया। यानी देखिए संयुक्त राष्ट्र और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका दोनों ने ही और जो बड़े-बड़े देश थे इन सभी ने मिलकर जो दक्षिण अफ्रीका है उस पर आर्थिक दबाव डाला ताकि जो वहाँ की सरकार है वो रंगभेद को समाप्त कर दे और सभी नागरिकों को समान अधिकार दे दिए जाएं। दक्षिण अफ्रीकी सरकार के बदलाव 1989 में दक्षिण अफ्रीकी के राष्ट्रपति पीटर विल्मस ने रंगभेद की नीति को बदलने की शुरुआत की। यानी जो हमारी शुरुआत हुई रंगभेद को समाप्त करने के लिए वो अफ्रीका के राष्ट्रपति पीटर विल्मस ने शुरू किया और ये कब किया, ये किया 1989 में। उन्होंने अश्वेत लोगों के लिए कुछ अधिकारों को बहाल किया और रंगभेद के खिलाफ प्रतिरोध करने, प्रतिरोध को कम करने के लिए बातचीत शुरू की। यानी ये जो थे इन्होंने अश्वेत लोगों को कुछ अधिकार दे दिए, कुछ अधिकार दे दिए और उनसे बातचीत की कि किस तरह से हम ये जो भेदभाव है इसको ख़त्म कर सकते हैं या समाप्त कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग आगे चलते हैं।
नेक्स्ट हमारा दे रखा है 1994 में दक्षिण अफ्रीका में लोकतांत्रिक चुनाव हुए। इन चुनावों में फ्रैंकिन नेशनल कांग्रेस ने जीत हासिल की। एएनसी एक अश्वेत बहुमत वाली राजनीतिक पार्टी थी जिसने रंगभेद के खिलाफ लंबे समय तक संघर्ष किया। यानी जब हमारे 1994 में चुनाव हुए दक्षिण अफ्रीका में तो अश्वेतों की पार्टी जीती, जो कि उनके लिए खुशी की बात थी क्योंकि ये बदलाव करने वाली थी। एएनसी ने के नेतृत्व में दक्षिण अफ्रीका ने रंगभेद को के कानूनों को निरस्त कर दिया और सभी नागरिकों के लिए समान अधिकारों की घोषणा की। इसने दक्षिण अफ्रीका के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ का प्रतिनिधित्व किया। यानी जैसे मैंने आपको पहले बताया, एएनसी जो है जब ये पार्टी जीत गई तो इसने क्या किया, दक्षिण अफ्रीका में जो जो रंगभेद के खिलाफ कानून थे उनको समाप्त कर दिया और इसने दक्षिण अफ्रीका के जो इतिहास है उसमें एक महत्वपूर्ण मोड़ या महत्वपूर्ण भूमिका निभाई इस पार्टी ने। रंगभेद के अंत ने दक्षिण अफ्रीका के लिए एक नए युग की शुरुआत कर दी। देश ने तेज़ी से आर्थिक विकास का अनुभव किया। यानी जब रंगभेद समाप्त हो गया तो आर्थिक विकास भी होने लगा और एक लोकतांत्रिक और समावेशी समाज बन गया। यानी अब वहाँ का समाज लोकतंत्र और समावेशी बन गया जिसमें सभी को समान माना जाता है। हालांकि रंगभेद के प्रभाव का आज भी महसूस किया जा सकता है। अश्वेत लोग अभी भी गरीब, बेरोजगार और भेदभाव का सामना कर रहे हैं। यानी इस पार्टी ने शुरुआत तो की, पर अब भी हम कहीं ना कहीं इस चीज़ को महसूस कर सकते हैं दक्षिण अफ्रीका में। दक्षिण अफ्रीका में चाहे वो गरीबी हो, बेरोज़गारी हो या भेदभाव हो, इस जगह पर हम अब भी अश्वेत और श्वेत में भेदभाव देख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अब हमारा दे रखा है रंगभेद का अंत एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। यह दिखाता है कि जब लोग अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ते हैं तो वह कुछ भी हासिल करते हैं। यह एक प्रेरणादायी कहानी है जो हमें याद दिलाती है कि न्याय और समानता के लिए लड़ना कभी भी बंद नहीं करना चाहिए। ये जो हमें उदाहरण है या ये जो हमारी सीख है, ये हमें बताती है कि स्वतंत्रता के लिए हमेशा लड़ना चाहिए, चाहे हम किसी भी स्थिति में हों, और हमें न्याय और समानता के छोड़ना नहीं चाहिए। सभी लोग न्याय के लिए समान हैं, सभी के लिए न्याय समान है और सभी न्याय के सामने समान है। तो इस चीज़ पर हमें बल देना चाहिए। रंगभेद के प्रभाव का आज भी महसूस किया जा सकता है, लेकिन वो बात अलग है कि अब भी हम दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद के जो प्रभाव है उसको महसूस कर सकते हैं कुछ क्षेत्रों में। रंगभेद के प्रभाव आज भी दक्षिण अफ्रीका में महसूस किया जा सकता है। अश्वेत लोग अभी भी गरीब, बेरोजगारी और भेदभाव का सामना करते हैं। हालांकि रंगभेद के अंत में दक्षिण अफ्रीका के लिए एक नए युग की शुरुआत हुई। देश ने तेज़ी से आर्थिक विकास का अनुभव किया और लोकतांत्रिक और समावेशी समाज बन गया। देखिए, अब भी कहीं-कहीं स्थानों पर रंगभेद देखने को मिलता है जहां हमें बेरोज़गारी, गरीबी और भेदभाव मिलता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि देश ने तरक्की नहीं की। कुछ जगहों से बिल्कुल भेदभाव कम बिल्कुल रंग भेद कम हो गया, जिसकी वजह से आर्थिक विकास हुआ और पूरा देश लोकतांत्रिक और समावेशी बन गया। लेकिन कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहां अब भी हम रंग भेद को देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हमारा स्टार्ट हो रहा है रंग भेद में अश्वेत महिलाओं की भूमिका, यानी रंग भेद में जो अश्वेत महिलाएं थी उनकी क्या भूमिका है, ये हम कवर करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अब ये वाला जो टॉपिक है ये हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी अगर मैं इसी वीडियो में ये आपको करवाऊंगी। तो आपको नेक्स्ट वीडियो भी देखें ताकि आप पूरा चैप्टर कवर कर पाएँ। और हमसे जुड़े रहने के लिए आप हमारे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ब्लॉगर इन सभी पर सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप ये नोट्स लेना चाहते हैं तो आप फटाफट से हमारे the learners community DU SOL app को डाउनलोड कर लीजिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ आपको इसके फीचर्स भी देखने को मिलेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आप फटाफट से इसको डाउनलोड कर लीजिए और ये फ्री है, कोई चार्ज नहीं है, तो आप फटाफट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी स्टडी को अच्छे से कर सकते हैं ताकि आपके जो नंबर हैं वो बहुत अच्छे आ सकें। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में। Thank you for watching everyone.